किसी ने कभी सोचा भी नहीं था कि चाइना को ड्रोन की टेक्नोलोजी में टक्कर देने वाला और कोई देश नहीं बलकि भारत होगा अब भारतिये कंपनी के पास एक इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी आ चुकी है कि अब यह सीधे अमेरिका में घुसने की तैयारी कर रहे ह और चीन को बाहर निकालने की पूरी बात क्या है मैं आपको बताता हूँ आइडिया फोर्ज जो की भारतिये कंपनी है और इसे 2007 में स्थापित किया गया है और यह मुंबई बेस स्टार्ट अप है आई आई टी मुंबई के एक ग्रुप ने इस कंपनी को स्टार्ट किया थ जो कि ड्रोन टेकनोलोजी में महारत हासिल करना चाहता है और रिसेंटिली एक बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है कि अमेरिका बहुत ज्यादा परेसान है चाइनीज ड्रोन की वजह से जिसके चलते यह चाइनीज ड्रोन को अवाइट करना चाहते हैं और भारतिये अपनी आइडिया फोर्ज के लिए अब ये एक बड़ी अपॉर्चुनिटी सामने आ चुकी है और ये खुद यहां पर आइडिया फोर्ज के सीयों अंकित महता ने कंफर्म किया है उनका कहना है कि पिछले 10 साल में हमने इतना सीरियसली नहीं लिया यह ड्रोन इंडस्ट्री क और अब अमेरिकन मार्केट में यह उतर कर चाइना के मार्केट को तबाह करना चाहते हैं बीते कुछ वर्षों में अमेरिका ने बहुत बड़े-बड़े संगीन आरोप लगाए हैं चाइनीज कंपनी DJI पर और DJI एक बहुत ही ज्यादा पॉपुलर ड्रोन मैनुफेक्चर कंपनी है लेकिन अमेरिका का कहना है कि यह अपने ड्रोन बेचते हैं अमेरिका में लेकिन यह जासूसी भी करते हैं साथ में और सारा डाटा जाता है चाइना की कम्यूनिस्ट पार्टी को जिसे लेकर अमेरिका पूरी तरह से परेशान है और यह DJI के ड्रोन को हाई हट तक तो यहाँ पर American Universities College Campus में तक DJI के drone allowed नहीं है, ये बाकी companies के drone को prefer करना चाहते हैं, लेकिन DJI को हरगिस नहीं, लेकिन एक तरफ जहाँ चाइना की company की छुट्टी की जा रही है, तो वहीं दूसरी तरफ भारतिये company के लिए अब एक सुनहरा मौका आ चुका है, और TVS ने अफरीका के market में घुसकर चाइना के छक्के छोड़ा दिये थे, तो अब वक्त आ चुका है कि drone इंडस्ट्री में भी भारतिये company सामने निकल कर आए, और अपनी innovative technology से Chinese company को पीछे छोड़ दें, अगर आप भी मेरी इस बात से agree करते हैं, तो एक like जरूर करें, और comments में भी आप जय हिंद जरूर लिखें,